Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करते हैं गोल्ड की। ये येलो मेटल जो आप देख रहे हो गोल्ड, एक गोल्डन शेयर की बात करेंगे, साथ में गोल्ड की बात करने वाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण मैं कहूंगा, अगर आप देखो गोल्ड को माना जाता है और इंडिया में तो इसको क्या माना जाता है, इमरजेंसी वाली सिचुएशन के लिए जमा किया हुआ। अब बहुत ध्यान से इन शब्दों को सुनना। और इमरजेंसी वाली सिचुएशन के लिए आप देखते होंगे जब शादी होती है तो लड़की वाले भी कुछ ना कुछ लड़की को सोने का बना के देते हैं। आपको वो लगेगा गहने, लेकिन वो इंपॉर्टेंट है किस चीज के लिए, इमरजेंसी वाली सिचुएशन के लिए। भगवान न करे कुछ ऐसा हो, बट कभी फाइनेंशियल क्राइसिस आते हैं तो वही गोल्ड मदद करता है, चाहे वो गिरवी रख के पैसे लेने के लिए हो। आजकल गोल्ड लोन्स चल गए हैं। पहले से सिचुएशन को अगर आप थोड़ा सा पास्ट में जाओगे तो आप रिलेट कर पाओगे। और आज की डेट में तो सोना आज क्या पहले से सदा से चला आया है, सोने की वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट। जब मार्केट्स में त्राहिमाम त्राहिमाम होता है, इधर उधर सिचुएशन आती है, तो दुनिया गोल्ड की तरफ भागती है, क्योंकि गोल्ड एक सेफ मैं कहूंगा साइड इन्वेस्टमेंट की तरह देखा जाता है। तो चलिए आज बात करते हैं गोल्ड की डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूंगा, आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पे क्लिक करके। अब ये गोल्ड का चार्ट है, ये जो चार्ट आप देख रहे हो गोल्ड का मंथली चार्ट है। जब आप गोल्ड के मंथली चार्ट को देखोगे तो इन लो पॉइंट्स को ध्यान रखिए और ये मान के चलिए कि जो पीक एरिया था 2020 अगस्त में, और इसके बाद अभी रिसेंटली इसने बनाया था मार्च 2022 में, ये पीक पॉइंट्स। पीक पॉइंट्स के बाद आप कहोगे यार फिर से अभी यहाँ पे गोल्ड बिल्कुल खतरनाक, बिल्कुल बॉटम पे जो ये लोज थे इनकी लिक्विडिटी ग्रैब करते हुए ऊपर की तरफ मूव देने की कोशिश कर रहा है। ये गोल्ड का मंथली चार्ट है, जरा ध्यान से। आपने देखा होगा पिछले कुछ टाइम बहुत बड़ी 2013 से लेके मैं कहूंगा ये कंसोलिडेशन चला, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना। उसके बाद ये रैली और फिर अब ये करेक्शन जब रिजॉल्व हो रही है तो गोल्ड फिर से क्या आसमानों पे जाएगा उसको समझेंगे। लेकिन अगर मैं गोल्ड का भी आवरली चार्ट आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, जरा रिलेट करना। अगर आप गोल्ड को ट्रेड करते हो, देखिए जब भी हम बात करते हैं कमोडिटी की, चाहे उसमें गोल्ड हो, चाहे क्रूड ऑयल हो, या फिर उसमें हो आपका नेचुरल गैस या कॉपर हो, एल्यूमिनियम हो, किसी भी कमोडिटी को आप ट्रेड करते हो, मैंने आपको एक बहुत ही बेहतरीन, अगर आप प्राइस एक्शन के जो है लर्निंग सीरीज आपने देखी होगी, तो उसमें बहुत बार हम बात करते हैं क्रूड ऑयल, नेचुरल गैस की, साथ में गोल्ड की, सिल्वर की। तो इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टाइम होता है एनजेटी यानी कि New York zone. New York zone में आप देख सकते हो ये आवरली चार्ट है और आवरली चार्ट के डायरेक्शन में अगर आप ध्यान रखो, rally correction, rally correction, rally. अब इसमें भी देखोगे फ्रैक्टल नेचर ऑफ मार्केट को देखोगे तो छोटे टाइम फ्रेम्स के आपको ये करेक्शन दिख रही होंगी, वन टू थ्री, देख रहे हो इस पार्ट। लेकिन अगर आप इन रैलीज के ऊपर ध्यान दो, बहुत इंपॉर्टेंट, इन रैलीज के ऊपर ध्यान दो, इनके टाइम के ऊपर अगर आप ध्यान दोगे तो आपको दिखेगा ये सब न्यूयॉर्क जोन वाला सिचुएशन, यानी कि पांच साढ़े पांच बजे के बाद वाला सिस्टम है। ये बहुत जबरदस्त रैली जहां पे आती है, मैं आपको टाइम भी नोट करवा देता हूं, देखिए। और बहुत इंपॉर्टेंट, अगर आपको यहाँ पे सिचुएशन देखिए, ये सात साढ़े सात बजे वाली वही न्यूयॉर्क जोन, इस रैली को देखिए सात साढ़े सात बजे वाली, इस रैली को देखिए साढ़े पाँच छः बजे वाली, छः उसके बाद ये आगे चलता गया छः साढ़े छः। तो ये जो इम्पोर्टेंस है, क्योंकि जैसे हम बार बार आपको कहते हैं कि मोटा पैसा अमेरिका में है, यूरोप में है, तो इन इन कंट्रीज के जो मार्केट आवर्स है ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और आपको हमेशा यहाँ पे देखने की जरूरत नहीं, यही जो है कंट्रीज के जो आवर्स है, मार्केट आवर्स है, जैसे शाम का टाइम बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, खास करके छः बजे के बाद छः से आठ साढ़े आठ का टाइम बहुत होता है अगर आप कमोडिटी मार्केट को देख रहे हो तो। तो चलिए बात करते हैं आगे, हम जिस शेयर की बात कर रहे थे जरा उसके ऊपर चलते हैं। मन्नपुरम फाइनेंस, आह, आप कहोगे यार क्या बात है, इस स्टॉक को देखोगे यार मार्केट कैपिटलाइजेशन के बाद अगर आप पी रेशियो देखोगे कमाई तो है, लेकिन अंडर वैल्यूड आपको दिख रहा है। मतलब 109 का प्राइस कुल है और ये जो प्राइस तो है लेकिन अर्निंग पर शेयर 13-14 का, जो कि आपको लग रहा होगा ये तो बहुत ही बढ़िया अर्निंग है और प्राइस जो है इसका इसके कंपैरिजन में बहुत कम है, जिसकी वजह से ये आठ के आठ से भी कम के पी पे ट्रेड कर रहा है और अभी ऐसे टाइम पे रिलेट कर पा रहे हो। और कम काम क्या है कंपनी का, भाई फाइनेंसिंग कंपनी है, गोल्ड लोन्स एंड ऑल जैसे ये है उसी तरीके से मुथूट फाइनेंस भी आपने देखा होगा। तो आपने ये सारी चीजें रिलेट करी, लेकिन आपको क्या अंडर वैल्यूड लग रहा है ये स्टॉक? अगर मैं इसकी रेवेन्यू प्रॉफिटेबिलिटी को देखूं, कहीं लॉस तो नहीं हो रहा कोई, लेकिन रेवेन्यू में भी देखिए रेवेन्यू भी 6000 करोड़ के अराउंड का दिखाई रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी भी 1000 करोड़ के ऊपर है। हाँ जरूर यहाँ पे डिप जरूर है 2022 के टाइम पे, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी भी आपको देखने को मिल रही है कि भाई 1000 करोड़ के ऊपर तो प्रॉफिट भी है कंपनी, तो यानी कमा रही है, लेकिन उसके बावजूद जो शेयर की वैल्यू वो बहुत ही कम पड़ी हुई है। तो चलिए डिटेल में समझते हैं, अब शेयर के ऊपर चलते हैं। अब शेयर के ऊपर चलोगे तो मैं मंथली चार्ट के ऊपर पहले फोकस करवाने की कोशिश करूंगा आपकी। आप ये लो पॉइंट्स देख रहे हो, बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना। ये लो पॉइंट 2017 की स्टार्टिंग का यानी कि 2016 के एंड का। फिर इस लो पॉइंट को देखिए 2019 के स्टार्टिंग का यानी कि 2018 के एंड का। इस लो पॉइंट को देखिए 2016 के स्टार्टिंग का। इस लो पॉइंट को देखोगे 2020, 2020 का जो अभी कोविड का टाइम आया था। और इस लो पॉइंट को देखोगे अब भाई 2023 की स्टार्टिंग का टाइम आ चुका है। ये सारे लो पॉइंट्स आपने देखे और फिर मैं आपको लेके चलता हूं गोल्ड के मंथली पार्ट पे। आप ध्यान से देखना, वो जो टाइम हमने आपको दिखाए थे उसी तरीके से आप रिलेट करना।
2016 की स्टार्टिंग, 2017 की स्टार्टिंग, उसके बाद और लो पॉइंट को देखिए 2018 का ये पॉइंट देखिए, और फिर 2019 का ये 18 का एंड पॉइंट देख रहे हो लो पॉइंट्स को, और अभी का लो पॉइंट देखिए ये जो 2020 के अराउंड जो लो पॉइंट बनाया था, और अभी का ये रिसेंट लो पॉइंट। अब आप कहोगे ये क्यों रिलेट आप करवा रहे हो? ये रिलेट करवाने का सीधे सीधे एक ही कारण है। ये देखिए ये लो पॉइंट्स, आपको लग रहा होगा यार ये तो बिल्कुल बेस का फॉर्मेशन के आसपास दिख रहा है, बस यही कारण है। तो इस स्टॉक के ऊपर अब हमारा जो फोकस शिफ्ट होगा वो छोटे टाइम फ्रेम पे होगा, क्योंकि मंथली में हम बिल्कुल नीचे पड़े हुए हैं। मंथली में अगर आप देखोगे तो देखिए एमएसीडी कहाँ है, बिल्कुल लो मोमेंटम एरिया में, और आरएसआई कहाँ है देखिए बिल्कुल नीचे। लेकिन छोटे टाइम फ्रेम पे देखते हैं कि कैसी सिचुएशन चल रही है, क्या वापसी हो रही है। चलिए छोटे टाइम फ्रेम पे, क्योंकि बहुत जबरदस्त 220 के लेवल से 80 के लेवल पे आया था। अभी रिसेंट हाई जो गोल्ड का आपने देखा, उसके बाद अगर फॉल को देखोगे देखिए कितना फॉल। लेकिन अब जो सिचुएशन मुझे देखने को मिली है वो थोड़ा सा डिफरेंट, तो इसीलिए ये स्टॉक आने वाले टाइम पे रडार पे देखिए लोअर लो लोअर हाई की सीरीज चली। अब आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ बदला हुआ दिख रहा होगा आपने आपको, बस ये कारण है क्योंकि बिल्कुल बहुत नीचे ये स्टॉक गया और हम बिल्कुल बॉटम पे नहीं, बिल्कुल अब ये जो वापसी हो रही है उस, उस हिसाब से इसको देख रहे हैं, क्योंकि ये बेस 2000 जब 20 में गिरा था तो यहीं पे आके रुका था और वापसी अब हो रही है, तो बस यही कारण है ये स्टॉक नजरों में आया कि आने वाले टाइम पे इसको ट्रैक करेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे। ऑल्दो हम अभी 40 का बेस बनाते हुए यहाँ पे चल रहे हैं और अभी हम बियरिश टेरिटरी में है। अगर हम आरएसआई की बात करूँ तो बुलिश टेरिटरी में जब हमारा ये मोमेंटम यहाँ पे शिफ्ट होगा, एमएसीडी सेंटर लाइन से ऊपर होगा, तब हमारा ये बुलिश टेरिटरी में जाएगा। फिलहाल अभी हम डेली पे जो है वो बुलिश टेरिटरी में जाते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए 200 SMA की प्राइस साइकिल की हम बात करते हैं। अगर आप पिछले बेरिश साइकिल को देखोगे तो ये लेवल 170 से कहां तक लेके गया, बिल्कुल बॉटम। अब वापस ये साइकिल यहां पे स्टार्ट हो सकता है, 200 SMA का जो साइकिल यहाँ पे स्टार्ट हो सकता है और पिछले दो दिन में बहुत ही बेहतरीन वॉल्यूम भी यहाँ पे देखने को मिला है। बस यही कारण है, आप देख सकते हो बीच में जो फॉल आया था कितने हाई इंटेंसिटी फॉल्स दिए थे, बहुत ही हाई इंटेंसिटी फॉल्स थे। अब जो है वापसी की उम्मीद है तो इनिशियल टारगेट अभी 100 के एक सौ नौ के लेवल पे है, तो इनिशियल टारगेट जो है वो ज्यादा दूर नहीं, जो सबसे हाई इंटेंसिटी वाला फॉल था सबसे पहले उसको देखते हैं। हाई इंटेंसिटी वाला फॉल पहले वाला तो यहीं पे था जिसपे अभी ये प्राइस है। उसके, उसके बाद अगर आप देखोगे तो ये लेवल है, ये वॉल्यूम का हाई इंटेंसिटी का फॉल यानी कि ये, तो इस फॉल से पहले का जो जोन है यानी कि ये जोन, जैसे अभी हमने इंडियन बैंक में भी देखा, तो ये जोन हमारे लिए इनिशियल टारगेट जोन, क्योंकि ये अगर हाई इंटेंसिटी फॉल को यहाँ पे पार कर देता है तो बहुत सारे लोग यहाँ पे सोचेंगे यार हमारे पुराने लेवल पे आ गया, अब तो यहाँ पे हम बुक कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक्सपेक्टेशन होगी कंसोलिडेशन करेक्शन की। ये देखिए अभी हम कंसोलिडेट यहाँ पे कर रहे हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट 200 SMA के इर्द गिर्द, ये थोड़ा सा पार करके इस तरीके की सिचुएशन भी दे दे तो मजा आ जाए। तो यहाँ पे अब जो अगला जो जोन है वो हमारे लिए करंट सिचुएशन करंट लेवल से 50% ऊपर है। फिर आगे की कहानी देखेंगे, आगे की कहानी देखेंगे, लेकिन फिलहाल अभी क्योंकि हम चल रहे हैं डेली पे मोमेंटम पे, अभी हमारा वीकली पे मोमेंटम नहीं है, तो डेली के मोमेंटम के हिसाब से इनिशियल मूव्स लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी तैयार होती हुई, क्योंकि अब हम हम डेली पे मोमेंटम में आ रहे हैं धीरे धीरे करके। कंसोलिडेशन बहुत ही बढ़िया बात है, लेकिन 200 SMA पार करके जो रिजेक्शन आएगा, जो यहाँ पे कंसोलिडेशन होगा वो और भी अच्छा होगा, जो कि बहुत धीरे धीरे अगर प्राइस ऊपर रहेगा तो 200 SMA से ऊपर ही चला जाएगा। वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को और उम्मीद करता हूँ आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और साथ में प्राइस एक्शन की सीरीज मैं कहूंगा अपने जो वीकेंड्स होते हैं उनका यूज कीजिए और प्राइस एक्शन की सीरीज आप देख सकते हो मेंबरशिप पे Join Button पे क्लिक करके, वहां बहुत डिटेल में आपको बेसिक्स एक्सप्लेन किए गए हैं। Thank you, thank you for watching the video.